आज से तीक तीक पांच महीने पहले हम सब इसी एतिहासिक मैदान में मोधी सरकार दुआरा लाए गएं काले अध्यदेश का विरोध करने के लिए एकत्ता हुए थे दो हजार तेड़ा के भूमी अधिग्रहन कानून में बदलाव के किलाव हम सब ने पूरे देश में अंदोलन किये हैं अंगिनार किसान संगतनों समाजिक संगतनों ने भी इसके किलाव आवाज उठाए NDA को चोड़ कर सभी राजनीतिक पार्थियों ने इसका जोरदार विरोध किया प्रधान मंत्री मोडी ने इस अंदोलन की गंबीरता को नहीं समझा इसको नजरंडाज किया लेकिन हल और हाथ की ताकत जब इकत्ता हुई तो हुने अपना सिर छुकाना पड़ा आज इस विशाल जंसमू को देखकर भाजपा सरकार के बाओ धले की दर्थी किसक गई होगी जिन्होंने उस काले अध्यादेश के द्वारा आपकी जमीन जीना चाते थे लेकिन ये जीत किसी व्यक्ती की जीत नहीं है ये जीत आपकी ही जीत है आप ही आप ही दूप हो या चाफ गर्मी हो या सरदी दिन रात महेनत मजदूरी करतें आप ही हम सब की जरूरते पूरी करने के लिए अपना खून पसीन बहाते हैं आप सिरफ आनादाता ही नहीं बालकी भाग्यविदाता भी है लराई का मैदान अब दिली से हग कर प्रदेशों में चला गया है आपका ये एतिहासिक संगर्श व्यर्थ हो जाएगा और आपकी जमीन से आपको बेडा कल कर दिया जाएगा ये तो बात हुई जमीन अधिकारान कानून में बदलाव की लेकिन जब से मोधी सरकार सत्ता में आए हैं किसान भारी संकत के दोर से गुजर रहे हैं उनकी आर्थिक स्थिथी दिन बादिन धैनिय होती जा रही है हमारे देश का कोई प्रदेश ऐसा नहीं है जहां हमारे किसान और हमारे केत मजदूर तकलीफों का सामना ना कर रहे हूँ कही सूका तो कही बार कही पानी नहीं मिल रहा है तो कही बिजली कही बीज नहीं मिल रहे है तो कही खाद सफेड मखी फासल को नुकसान कर रही है इसके लिए जो दबाए मिल रही है वह भी नकली तेल, गेहू, रबर, तिल्क जैसे अनेक उत्पाद आयात हो रहे हैं जिसका पैदा आपको नहीं, किसानों को नहीं, बेचॉलियों को हो रहा है रोजमर्रा की जरूरत की चीजें के दाम अस्मान चूरे हैं और हमारी प्यारी बेहनों को घर चलाना कितना कथें हो गया है इन सारी समस्यों के लिए कौन जिम्मецार है? मैं पूछना चाहती हूँ, कौन जिम्मेधार है? सिरफ और सिर्फ मोधी की सरकार, उनकी गलतीजियों और आपके प्रती, उनकी उदासीनता है आपको याद होगा डाक्तर मनमौन सिंजी के नित्रित्व में हमारी यूपिय सरकार ने जब आप कर्ज की चपेट में थे ना केवल बहातर हजार करोर का कर्ज माफ किया आपको हर मदद पहुचाने के लिए कोई कासर नहीं छोड़ा और इसके विप्री इसके विप्री मोदी सरकार की आपकी परिशानियों के प्रती क्या रवाया है उनकी दिश्चस्पी और घंटों का समय है तो उद्योगपतियों के लिए है उनकी शिकायतों को सुनने के लिए है हाँ, विदेश यात्रा के लिए भी खुब दिल्शस्पी है, खुब समय है और खुब पैसे है मोधी जी, आप चुनाव के दुरान क्या क्या नहीं बोले, क्या क्या वादें नहीं किये लेकिन जब से आप सरकार में आएं, आपने हमारी यूटिय सरकार की कल्यान कारी योजनाओ को या तो तंडे बस्ते में दाल दिया है, या फिर बरी कतोति की है हमारी बहनें, हमारी बहनें जिनकी गोर में देश की बविश्य पलता है उनके कारेक्रमों में भी आपने कातोती कर दी है आपने शिक्षा अस्वास्तियक चेत्र को भी नहीं पच्षा देश का युगवा रोजगार की तलाश में भतक रहा है क्या हुआ आपके वादे का जो नौजवानों को रोजगार देने का था क्या हुआ लगता है कि आज आपने अपनी आख और कान बन कर दिये हैं तो भाई और बहनों मोधी सरकार आर्कशेत्र में विफाल रही है अपनी विफालता को छिपाने के लिए प्रदान मंठरी कांग्रेस को बार बार दोशी तराते हैं और विकास के रास्ते में बादा मानते हैं मुझे उनके ऐसे काफन पर असी भी आती है और दया भी मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि उनकी विचरदारा के साथी कहां थे कहां थे वे लोग जब अजादी कांदोलन चल रहा था एक पार्थी जिसने अजादी की लराई लरी कुर्बानियदी अजादी हासिल करने के बाद आधूनिक भारत का निर्मान किया क्या वदिकास के रास्ते में बादा हो सकती है जब भी वे जन्ता की परिशानियों को नहीं सुनेंगे आपकी आवास को नहीं सुनेंगे तो कांग्रेस पार्थी उनके रास्ते में जरूर बादा बनेगी किसानों को सही MSP नहीं देंगे, बोनस नहीं देंगे और सभी जरूरत संसादन नहीं देंगे तो क्या हम उनके रास्ते में बादा नहीं बनेंगे अगर हजारों में, अगर बजारों में विदेशी, क्रिशी, पैदावार बरी मात्रा में ठोब दी जाएगी, तो हम क्या उनके रास्ते में बादा नहीं बनेंगे हम उनके रास्ते में जरूर बादा बनेंगे जब सूका और बार से पीड़ित किसानों को बहगवान बरों से छोड़ दिया जाएगा हम उनके रास्ते में जरूर बादा बनेंगे अगर कमगारों के अधिकारों को छीना जाएगा जंगलों और अधिवासियों की जमीन को छीन कर चंद उद्योपतियों को सोपा जाएगा हम उनके रास्ते में जरूर बादा बनेंगे अगर मेंगाय को काबू नहीं किया जाएगा अगर विकास का मतलब ज्यादातार लोगों की उपेक्षा और सिर्फ चंद लोगों का फैदा है तो हम निश्चित तोर पर ऐसे विकास का विरोध करेंगे भाई और बेहनों आज समाज का कोई वर्ग ऐसा नहीं जिसकी परेशानी दिन दोगुनी रात चोगुनी न बढ़ती जा रही प्रथ्येक्वियत्ती परेशान है और में और मोदी सरकार अपनी आदत के अनुसार खोकली बाते कर रही है सिर्फ बाशन बाजी कर रही है वह ऐसी हरकतों को प्रोसान दे रही है जो समाज में लोगों का ध्यान असली मुद्दों से हटा कर एक ऐसा तनाव पैदा करना चाहती है जो देश के भविश्य और राश्ट्रिया एक्ता के लिए बहुत बड़ा कत्रा है हमारे सामने यह सबसे बड़ी चुनाती है जिसका मुकाबला हम सब को मिलकर करना है राश्ट्रिया हिट हमारे लिए सबसे उपर है और इसके लिए हम हर कुर्बानी देने के लिए तयार है तो भायों और बहेनों आंत में मैं आप सबी को धन्यवाद देती हूं कि खरीव की फासल और आन्यव यवास्तता के बवजूद आप सब इतनी बड़ी तदाद में यहां आएं आपकी मुझूद की ने हम सब को नया विश्वास दिया है नए टाकत दिये हैं हमारे संकल्प को मजबूत की हैं और इसी इसी होसले के साथ हम सभी आगे की लराय के लिए तयार रहेंगे इन्हीं शब्दों के साथ आप सब को यहां आने के लिए बिल से बहुत बहुत धन्यवाद आज यहां आप इसलिए एकत्र हुई हैं कि हम ने जो कोश्चें सोनिया जी और राहुल जी की नेतरत में शुरू की थी कि हिंदोस्तान के गरीबों खिसानों मजदूरों के हितों में जो काम हमारी व्यूपिय सरकार ने किया था झाल